Hello students, I am Kalpana Mishra and welcome back to our YouTube channel. Students, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं पॉलिटिकल साइंस का फाइनल एग्जाम का Structure of Paper. तो वीडियो को शुरू करते हैं, इससे पहले चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। हमारे टेलीग्राम, व्हाट्सअप और इंस्टा का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको भी जरूर ज्वाइन करना। तो बच्चों, पहले मैंने आपको कुछ सिंप्लीफाई मटेरियल पॉलिटिकल साइंस के प्रोवाइड किए थे चैनल पे, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देखना। और उसकी पीडीएफ मैंने टेलीग्राम पे प्रोवाइड की है, तो आप टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट, कई बच्चों के इसमें कमेंट आ रहे थे कि हमें मैम इसका Structure of Paper बता दो, तो ये वीडियो उन बच्चों के लिए जिनको Structure of Paper जो है, अ, जानना है, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करना। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जो है बच्चों, सबसे पहले यहाँ पर आपका देखो थ्योरी का पेपर 80 मार्क्स का आएगा, 20 मार्क्स का आपका प्रोजेक्ट वर्क और इंटरनल असेसमेंट होगी, ठीक है। Structure of Paper की अगर हम बात करें, समय आपको पहले 3 घंटे का मिलेगा, सारे क्वेश्चन कंपलसरी होंगे। आपके पेपर में जो है 4 सेक्शन होंगे, ए बी सी डी, ठीक है। टोटल क्वेश्चन 6 क्वेश्चंस होंगे। All units of the syllabus must be given, मतलब सारे यूनिट से आपका पेपर में काम आएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो होगा आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, क्वेश्चन नंबर 1। इसमें 35 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे। ये 35 जो क्वेश्चन होंगे 1 1 मार्क्स के होंगे, जो कि मैंने सारे अपने चैनल पे प्रोवाइड कर रखे हैं, टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर रखे हैं, आप वहाँ से वो पढ़ लो, वहीं से आना आपका, ठीक है। सिंप्लीफाई मटेरियल जो 1 वर्ड क्वेश्चंस हैं, ट्रू फॉल्स हैं, ठीक है, तो ये आपके 35 नंबर सिक्योर कर लो उसको पढ़ के, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम सेक्शन बी। सेक्शन बी में आपके शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे। क्वेश्चन नंबर 2, मतलब जो आपका शॉर्ट क्वेश्चंस होगा, इसमें 8 सब पार्ट होंगे और सभी क्वेश्चन 3-3 मार्क्स के होंगे, ठीक है। इनमें से जो है आपको 8 क्वेश्चन में से आपको 5 क्वेश्चन अटैम्प्ट करने होंगे, मतलब 3-3 मार्क्स के 5 क्वेश्चन करने होंगे। ये 15 मार्क्स का ये पार्ट आएगा आपको, और इनके आंसर 50 टू 60 वर्ड में आपको लिखने होंगे। आगे सेक्शन सी में आ जाते हैं। Section C long answer type questions आएंगे। यहाँ ये क्वेश्चन नंबर 3 होगा, ये क्वेश्चन जो है 6 मार्क्स के होंगे। इसमें 100% इंटरनल चॉइस होगी। इंटरनल चॉइस कैसे होगी, मान लो ये क्वेश्चन नंबर 3 है, चॉइस में यहाँ पर एक और क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन नंबर 4 है, चॉइस में यहाँ पर एक और क्वेश्चन होगा। तो इस तरीके से आपको इंटरनल चॉइस आएगी इसमें। इसका जो आंसर है आपको, अ, 10 से 20 सेंटेंस में आपको लिखना होगा, मतलब 10 से 20 लाइन में आपको लिखना होगा, ठीक है। और ये सारे सिलेबस से कहीं से भी आ सकता है, ठीक है। ये 3-3 मार्क्स, अ, के आपके कितने हो जाएंगे, अ, 6 क्वेश्चन हो जाएंगे, नहीं सॉरी 3 क्वेश्चन होंगे 6 6 मार्क्स के, ठीक है, 18 नंबर के। उसके बाद आ जाते हैं हम section D. Section D sources based question होगा। यहाँ पे एक कॉम्प्रिहेंशन आएंगे, कॉम्प्रिहेंशन से आपको जो है ज़रूरी नहीं कि आपके वो टेक्स्ट बुक से ही आए, कहीं से भी आ जाएगा वो पैराग्राफ, और उसके बाद उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे और उन क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना होगा। तो ये बेटा आपको जो स्ट्रक्चर पता करना था मैंने इसकी वीडियो बना दी। आई होप वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो, तो वीडियो को लाइक शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।